हेलो हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सभी को प्यार भरा नमस्कार सुबह का। सो आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करते हैं बहुत बहुत अच्छे होंगे। यहाँ पर रात में अंश के पापा ने लिए थे संतरे इन्होंने। तो ये ना बहुत काफ़ी बड़े बड़े संतरे हैं और ये आधा के जी है। आधा के जी में तीन ही चढ़े थे तो फिर मैंने कहा चलो बच्चों को छील कर दे देती हूँ। और आज उनको स्कूल नहीं जाना है तो पोछा वोछा कर लिया है, सोच रहे हैं स्कूल नहीं जा रहे हैं तो फिर गेहूँ वगैरह धुल कर रख दूँ और धुल कर फैला दूँ चने वगैरह, क्योंकि ना चने की दाल भी ख़त्म हो गई है और मेरा आटा भी ख़त्म होने वाला है, सात आठ दिन के लिए होगा तो गेहूँ पहले से सुखा कर रख लूँ तो ठीक रहता है। तो बस इनको जो है तो संतरे को छील रही हूँ मैं तो आकृति कह रही थी मुझे भी छीलना है तो इसे भी दे दिया मैं तो ये भी छील रही है और एक मैं भी छील रही हूँ। तो आ जाइए आप लोग भी संतरे खाने के लिए। नाश्ता भी नहीं हमारा बना है, चाय बस बन चुकी है। तो चलिए आप सभी से नहा वहा कर मिलूँगी। इधर देखिए मैंने गेहूँ और चने धुल कर के फैला दिए हैं तो ये सूख जाएँगे और हवा बहुत तेज़ी से चल रही है, आप लोग खुद ही देख देख सकते हैं, क्योंकि ना इतनी तेज़ हवा चल रही है कि मैं कपड़े फैला रही हूँ तो देखिए रस्सी किस तरीके से हो रही है। सोच रही हूँ गीले कपड़े अगर फैला फैला दूँ और फिर मैं नीचे चली जाऊँगी तो ये गिर जाएँगे तो फिर धूल मिट्टी हो जाएगी और वैसे भी हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा धूल उड़ती है। तो कोई नहीं, मैंने फैला दिया है और जो कपड़े फंसाने वाले हैं वो एक ही दो हैं, बाकी तो पता नहीं कहाँ से कहाँ चले गए। और बस इन्हें जो है तो जो छोटे छोटे कपड़े हैं उन्हें फंसा दिया है मैंने ताकि गिरे नहीं और बड़े कपड़े ऐसे ही फैला दिए हैं। तो ये अपना सूख जाएँगे, हवा भी अच्छी चल रही है और मेरे चने भी अच्छे, चने भी अच्छे सूख जाएँगे। गेहूँ में ज़्यादा टाइम नहीं लगता पर चनों में ज़्यादा टाइम लगता है तो वो भी सूख जाएँगे क्योंकि ना हवा चल रही है ना तो और धूप भी अच्छी खासी है। हवा में कोई भी चीज़ हो तो जल्दी से पानी वगैरह सूख जाता है। तो बच्चे स्कूल नहीं गए थे तो फिर मैंने जो है तो नाश्ता नहीं बनाया था तो अभी मैं बना रही हूँ खाना। तो सब्ज़ी तो मेरी नहीं बन पाई है, टाइम जो है तो ग्यारह साढ़े ग्यारह का हो गया है और बच्चों को भी भूख लगी है। तो इनसे मैंने बोला कि मैं रायता बना दे रही हूँ तो इन्होंने कहा ठीक है तो रायता बना दूँगी। रात में थोड़ा सा सब्ज़ी रखी थी तो बस वही सब्ज़ी खा लेंगे। वैसे भी सर्दी पड़ रही है तो सब्ज़ी ख़राब नहीं होती है, गर्म करके खा लेंगे और यहाँ पर एक मतलब रायता भी हो जाएगा साथ में। और आकृति बोल रही थी कि हमारे लिए पराठे बनाना तो बच्चों के लिए पराठे बनाऊँगी। तो यहाँ पर जो है तो छाछ डाल ली है लोटे में और मैंने मसाला जो है तो रायते का सिल में ही पीसा था, लहसुन, अदरक, खड़ी धनिया, खड़ी हल्दी और खड़ी लाल मिर्च। थोड़ा तीखा रहेगा तो अच्छा लगेगा खाने पीने में। तो यहाँ पर मैंने एक साइड चम्मच रख दिए तड़का देने के लिए और एक साइड तवा रख दिया गर्म होने के लिए। आटा तो मैंने लगा के रखा है और पता है आज ना आकृति ने आटा छाना था और मैं ना नहा के कपड़े सूखने, सुखाने गई तो अंश बना रहा था चाय तो बोल रही थी कि मैं मैं क्या करूँ भैया, सब कुछ करता रहता, मुझे कोई काम नहीं। तो मैंने कहा तुम आटा छानो जा कर के। तो एक भी फैलाया नहीं, इतने अच्छे से छाना था और उसने तो हिसाब का छाना था, पर मैंने, मुझे लगा कम है तो मैंने थोड़ी ज़्यादा छान लिया तो आटा ना थोड़ी ज़्यादा भी हो गया है। तो यहाँ पर जो है तो मेथी और सरसों, हींग, लाल, खड़ी लाल मिर्च से मैंने तड़का दे दिया है, देखिए। और रायता काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा है, मठा। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल पतला हो पानी जैसा तो देखिए रायता बन गया है और अभी जो है तो मैं पराठे बना लेती हूँ। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जो भी मेरे चैनल पे भाई बहन न्यू आए और वीडियो को लाइक किए, करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, फुल वॉच करिएगा और मुझे कमेंट भी करिएगा जो भी मेरे चैनल पे भाई बहन न्यू आए। तो यहाँ पर देखिए पराठे बन रहे हैं और बहुत बहुत अच्छे बने देखिए कितने साफ़ और पराठे मुझे भी पसंद है, पर मैं नहीं ज़्यादा खाती हूँ क्योंकि ना मेरे गले में थोड़ा दिक्कत भी होने लगती है और मेरा वेट भी काफ़ी ज़्यादा हो गया है तो बस सोच रही हूँ इसे कम करना है। और सर्दियों में क्या होता है ना, तेल की चीज़ें हम लोग ज़्यादा खाते हैं। तो पहले मैंने ना रोटियाँ बना ली हैं, इसके बाद जो है तो पराठे बना रही हूँ। तो रोटियाँ मैंने पहले डलिया में रख दी थी ताकि जो इनकी गैस है वो निकल जाए, वरना फिर टिफ़िन में रख दूँगी तो फिर गीली हो जाती हैं रोटियाँ, गैस पानी भाप में पा, भाप की वजह से पानी बन जाता है। तो पानी जो है तो रोटियों में मतलब गिरने लगता है तो बस ऊपर वाली रोटी ना बिल्कुल सीली सीली से हो जाती है। इस वजह से पहले मैं बनाकर डलिया में रख लेती हूँ, फिर जो है तो थोड़ा ठंडी हो जाए हल्का और फिर मैं टिफ़िन में रख देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए पराठे बन रहे हैं, दो चार बन जाए फिर बच्चों को बुलाऊँ मैं। तो आकृति आ गई हैं और मैंने यहीं से आवाज़ दी थी क्योंकि ना ये लोग खेल रहे थे बाहर और बच्चे भी थे। तो यहाँ पर आकृति ने अपने लिए एक आम का अचार लिया है। थोड़ा सा मैंने धनिया पत्ती की चटनी दी है, चटनी भी मैंने पीसी थी और चटनी ना ये लोग ज़्यादा नहीं खाते, अगर अचार में खाते हैं तो थोड़ा थोड़ा लगा करके खा लेंगे। और ये देखिए पराठे मेरे बन चुके हैं और यहाँ पर गैस को थोड़ा साफ़ कर दूँ। अभी आ गए हम लोग खाना खाने के लिए और अभी ये नहीं आए हैं क्योंकि ना अंश जब खाकर जाएगा यहाँ से तो दुकान में बैठेगा तभी ये फिर आएँगे। और ये ना मोबाइल देख रहे हैं, दोनों बच्चों ने मेरे नहा लिया है।
तो खाना वाना खा लिया था ये भी आ गए थे तो इन्होंने भी खाना खा लिया। इसके बाद मैं यहाँ पर धुल रही हूँ बर्तन, क्योंकि ना आज मतलब कढ़ाई वगैरह नहीं है। बाकी तो बर्तन तो इतने ज़्यादा हो ही जाते हैं सुबह के चाय के, और ये जो मट्ठा वगैरह डिब्बे में रखा था इसे भी खाली किया, क्योंकि ना थोड़ी सी ही बचा हुआ है। तो किसी दिन ना कढ़ी बनाऊँगी, कल सोच रही हूँ कल बनाऊँ। तो ये सारे बर्तन जो है तो धुलकर इसी तसले में रख लेंगे, ये प्लास्टिक वाले टब में, और इसके बाद फिर मैं डलिया में लगा कर रख दूँगी। बाकी ऐसे रखूँगी, बहुत ज़्यादा छोटे छोटे बड़े हों तो मतलब यहाँ पर धरती में रख दूँ तो थोड़ा देर पानी छट जाए, पर इसी में रख दूँगी। इसके बाद जो है तो अंदर डलिए में रख दूँगी लगा करके। तो ये सारे बर्तन धुल रही हूँ और टब में जो है तो पानी साफ़ ही भरा हुआ है, क्योंकि ना ये वाला काला वाला टब है ना, ये नीचे नीचे सफ़ेद सफ़ेद सा हो गया। बाकी धुलती तो मैं डेली हूँ, पर पता नहीं क्यों इसमें ना हमारे यहाँ का खारा पानी है तो वो जम जाता है बर्तनों में। तो इस वजह से ना इस वाले टब में ना जम गया है, जैसे थोड़ी बहुत पानी रह गया कभी कभार तो जैसे रात भर रखा रहा तो पता नहीं छूटता फिर जल्दी से, तो वही है, इस वजह से सफ़ेद सफ़ेद है और सारे धुल चुके हैं। यहाँ पर आकृति आई थी पूछने के लिए और बोल रही थी मम्मी मुझे इंग्लिश पढ़ने आने लगी है। मैंने कहा ठीक है, और इनको भी देखना पड़ता है, थोड़ी बहुत बताना भी पड़ता है। और वैसे तो मतलब काफ़ी ज़्यादा आने लगा है, एक साल हो गए इसे पढ़ते पढ़ते कोचिंग में, और लिखना भी अच्छे से आता है और अब पढ़ भी लेती, हिंदी तो पढ़ ही लेती है अब, लेकिन इंग्लिश भी पढ़ने लगी है। तो देखिए बातों बातों मेरे सारे बर्तन धुल गए हैं, यहाँ पर धुलाई कर दूँगी बाथरूम में, और हम लोग धुलते हैं और यहीं पर हम लोग नहाते भी हैं अंदर को। यहाँ पर थोड़ी सी पानी वानी डाल देती हूँ, जो जूठन वगैरह गिर गया वो साफ़ हो जाएगा। ऐसे छोड़ दूँगी तो देखने में अच्छा नहीं लगता, और थोड़ा सा वाइपर लगा देंगे ताकि ये पानी यहाँ का सूख जाएगा, गीला नहीं रहेगा। और मतलब मेरा, मेरी आदत ही ऐसी है कि अगर मैं यहाँ पर नहाती भी हूँ ना तो तुरंत वाइपर मारती हूँ, लगा देती हूँ। और इसके बाद अगर बर्तन वगैरह भी धुलती हूँ तो भी वाइपर लगाती हूँ, पानी भरूँ और पानी गिर जाए तो भी वाइपर लगाती हूँ, क्योंकि ना आदत सी है ऐसी कि मतलब यहाँ पर गीला नहीं होना चाहिए, यहीं पर हम हम लोगों को रहना होता है, एकांत तो है नहीं है यहीं पर चलना फिरना यहीं पर सब कुछ, तो इस वजह से मैं सुखा सूखने के लिए वाइपर जल्दी से कर देती हूँ। और हवाएं देखो कितनी तेज़ हवा चल रही है, देख सकते हैं ये वाला पर्दा कितना उड़ रहा है। और बस बाहर के गेट खुला है तो बाहर के गेट लगा कर आती हूँ।
चल रही है पढ़ाई, और इसे ना पैसे दिए थे दो सौ रुपये रखने के लिए, तो इसने यहीं अलमारी में रख दिए आकृति ने, तो पैसे रख देते हैं डलिया में। और ये कर रही है अपना कोचिंग का काम, मैं भी अपना जाकर भी।
तो दोस्तों, इतना लेट मुझे कभी नहीं हुआ जितना आज हुआ है। टाइम ना जो है तो दो बजने वाले हैं और अभी मेरे खाना खाने के बाद बर्तन धुले हैं और अभी मैं जा रही हूँ वीडियो का एडिटिंग करने के लिए। इसके बाद बादल जैसे हो रहे हैं और हवा चल रही है तेज़ी से, धूप छाँव धूप छाँव जैसी हो रही है और मैंने गेहूँ, चने वगैरह धुलकर बगराए हैं मतलब फैला दिए थे धूप में। तो सोच रही हूँ पता नहीं एकदम से बारिश ना आने लगे, क्योंकि ना बिल्कुल से धूप चली जाती है, फिर धूप आती है। तो उन्हें भी समेटना है मुझे। अभी सोच रही हूँ दो तीन बजे, तीन चार बजे के लगभग ही समेटूँगी। तो अभी जब तक वीडियो का एडिटिंग कर लेती हूँ और लाइव भी करना है मुझे शाम को छः बजे तक। तो चलिए पहले मैं वीडियो को एडिटिंग कर लूँ, इसके बाद आप सभी से चार बजे तक मिलूँगी। बाई से।
अभी देखिए शाम के पाँच बज चुके हैं और मैं आई हूँ गल्ला समेटने के लिए। गल्ला मतलब गेहूँ। तो यहाँ पर आकृति वाइपर से समेट रही है। मैं तब तक यहाँ पर थोड़ा सा चने फैलाए थे तो उन्हें समेट कर डिब्बे में भर दूँगी। फिर इसके बाद ये वाले चने भरेंगे। और हवा तो देखो कितनी कितनी तेज़ है। हवा की वजह से सर्दी है। अगर हवा ना हो ना तो सर्दी ना हो, हवा ना चले तो। लेकिन हवा इतनी ज़्यादा चल रही है, इस वजह से सर्दी लग रही है। नहीं, धूप तो काफ़ी तेज़ निकल रही है और अब ना सर्दी जाने वाली है ना। मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा दस पंद्रह दिन या फिर सात आठ दिन की है और फिर सर्दी चली जाएगी, फिर हम लोग गर्मियों में ना ठंडक ढूंढते फिरेंगे। और हवाएँ ना इस वजह से चल रही हैं क्योंकि ना फागुन का महीना है और इस महीने में ना जो है तो पेड़ों की पत्ती वगैरह झड़ती है और ये वही महीना है जो वो वाला गाना नहीं है, पत्ते झड़े सावन बसंत बहार, एक बरस के मौसम चार मौसम चार, तो वही वाला महीना चल रहा है। यहाँ सारे पेड़ों की जो है तो पत्ती झड़ जाएगी और फिर इसके बाद न्यू नए फूल पत्तियाँ निकलेंगी, तो इसी वजह से हवाएँ चल रही हैं। और अभी देखिए जो है तो सारे चने मैंने बोरी में भर कर रख दिए हैं और ये ना अभी सूखे नहीं हैं आज, और इन्हें ना कल मुझे फिर से फैलाना पड़ेगा गेहूँ और चनों को। तो पहले तो मैं इन्हें भर के रख देती हूँ क्योंकि ना बादल जैसे होते रहते हैं तो पर भगवान के बरसने का कोई ठिकाना नहीं है कि मतलब रात में कब बरस दे, तो मैं गेहूँ ऐसे छोड़ के नहीं रखूँगी, इन्हें बस भर के बोरी में रख देंगे, कल धूप निकलेगी तो फिर फैला दूँगी। और आकृति का कोचिंग का टाइम होने वाला है तो इसे भेज देती हूँ नीचे और भैया को बुला लेगी। अंश का क्या होता है कि उसे कहो ना कोचिंग का काम करने के लिए तो उसका उसकी ना ऐसी आदत है कि शाम को जब उसे कोचिंग जाना पड़ जाना होता है ना तभी आधा घंटा पहले ही कोचिंग का काम करेगा। इस वजह से मैं इससे बोल रही थी कि उसे बुला दो, अगर कोचिंग का काम कर लिया हो तो ठीक है, नहीं अगर नहीं किया है तो करे। और टाइम भी होने वाला ही है, मैंने मोबाइल में देखा था तो पाँच पंद्रह हो गया था।
तो यहाँ पर ना मुझे अंश दिख गया था तो फिर उससे मैंने आवाज़ दी कि भाई कोचिंग का टाइम हो गया, सो आ जाओ नीचे मतलब बैग वैग लेके जाओ। और आकृति को भी मैं भेज रही हूँ कि तुम भी जाओ। और यहाँ पर ये मेरे कपड़े हैं तो इन्हें भी साथ के साथ उठा लूँ और मेरा ना ऊपर नीचे बहुत ज़्यादा आना जाना होता है जीना में, मेरे ना पैर बहुत ज़्यादा दर्द करने लगते हैं। तो इधर ना मैं थोड़ा सा देख रही थी क्योंकि ना औरतें कुछ ले रही थी तो मैंने थोड़ा सा देखा और इसके बाद अपने कपड़े उठा लेती हूँ, फिर जाऊँगी नीचे। सो आज सब्ज़ी नहीं बनाई तो सब्ज़ी का इंतज़ाम करना है।
दोस्तों अभी जो है तो इवनिंग के सात बज चुके हैं और मैं बनाने जा रही हूँ सब्ज़ी। सो आज बनेगा बंद गोभी, जिसे हम पत्ता गोभी बंद गोभी दोनों बोलते हैं। तो बच्चों की अलग फरमाइश है तो उनके लिए और कुछ बनाऊंगी, तो पहले मैं सब्ज़ी बना लेती हूँ क्योंकि ना आज सुबह सब्ज़ी बनाई नहीं थी, तो अभी जो है तो सब्ज़ी बनानी पड़ेगी। सुबह ना हम लोग, मैं और अंश के पापा ने तो रायते में खा लिया था, बच्चों ने पराठे खाए थे, पर अभी जो है तो सब्ज़ी बनेगी वरना फिर बहुत ज़्यादा डांट पड़ेगी। तो चलो पहले मैं बना लूँ।
तो अभी देखिए कढ़ाई रख दी थी, कढ़ाई में तेल डाल दिया था, तेल गर्म हो गया तो लहसुन प्याज और हरी मिर्च डाल दी, इन्हें थोड़ा फ्राई करूँगी। वीडियो को मैंने थोड़ा लंबा कर दिया है स्पीड मतलब। और यहाँ पर देखिए अंश लेकर आया है पोहा, क्योंकि ना इनको खाना है सूखा वाला पोहा जिसे हम चूरा बोलते हैं। तो ये है डबल इक्का का पोहा, किसी ने खाया डबल इक्का का। यहाँ पर देखिए जो है तो मेरे कैमरे की लाइट बंद हो गई थी क्योंकि ना डिस्चार्ज था मेरा फ़ोन। तो लहसुन प्याज और हरी मिर्च वगैरह फ्राई हो गई हैं। तो इसके बाद मैंने पत्ता गोभी डाल दी है और मटर डाल दी है, नमक डाल दिया है। पत्ता गोभी मैंने थोड़ा बड़े साइज़ में कटा काटा है क्योंकि ना बारीक से काटो ना तो फिर मेसी मेसी हो जाती है सब्जी, इस ऐसे में खड़ी रहेगी तो फिर खाने में अच्छी लगती है। तो इन्हें अच्छे से मिक्स करके ढक दूँगी पाँच मिनट के लिए, तो ये फिर जो है तो पक जाएगी, अच्छे से पच जाएगा पत्ता गोभी, तो चलाने में ठीक रहेगा। और ये देखिए इस तरीके से हो गया है और मेरा फ़ोन होने वाला था स्विच ऑफ, तो फिर मैंने उसे जो है तो चार्ज में लगाया। और ये जो क्लिप है ये मैंने इनके भी मोबाइल से शूट की है। तो यहाँ पर देखिए पत्ता गोभी कुछ इस तरीके से मतलब हो गई है। तो अभी इसमें मैं मसाले डालूंगी। मसाले में खड़ी वो सॉरी धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला, सब्जी मसाला। पिसी हुई लाल मिर्च नहीं डालेंगे तीखी वाली, क्योंकि ना मैंने हरी मिर्च डाल दी है काट करके। और इन्हें अच्छे से मिक्स करके दस पंद्रह मिनट तक धीमी आंच पे पकाऊंगी और फिर मेरी सब्ज़ी अच्छे से बन जाएगी। थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी डाला था। तो ये देखिए सब्ज़ी मेरी बनने पे आई है, क्योंकि ना लगने लगी है कढ़ाई में और पक भी पक भी गई है अच्छे से, पर मेसी मेसी नहीं हुई है। तो ये देखिए सब्ज़ी मेरी पक चुकी है। और आज का मेरा वीडियो यहीं तक है। कल मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय, गुड नाइट। कल मिलते हैं, बाय, अपना ध्यान रखें।